Guys, welcome to further classes. कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस, हम बात करने वाले हैं railway NTPC परीक्षा के बारे में। आज 29 जनवरी को जो फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में जो एग्जाम हुई थी, उस एग्जाम के अंदर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए थे उनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ताकि जिन बच्चों का एग्जाम नहीं हुआ है उन बच्चों को आगे आने वाले एग्जाम के अंदर फायदा मिल सके। ओके, तो गाइस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा जिससे कि आपको इस वीडियो से फायदा हो। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था, दोनों शिफ्टों के मिला के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन था कि हॉटमेल कब बना था? ये बना था उन्नीस सौ छियानवे में और किसके द्वारा बनाया गया था? सबीर भाटिया के द्वारा बनाया गया था। एग्जाम के अंदर, आने वाले एग्जाम के अंदर ये पूछा जा सकता है कि हॉटमेल कब बना था? उन्नीस सौ छियानवे में, और किसके द्वारा बनाया गया था? सबीर भाटिया के द्वारा। अगला क्वेश्चन ये पूछा गया कि धर्म सभा के संस्थापक कौन थे? धर्म सभा की बात की गई है तो राधाकांत देव धर्म सभा के संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन देखिए कि ब्रेड को फुलाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? ब्रेड को फुलाने के लिए खमीर, यीस्ट का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था कि ईवीएम, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी, का प्रयोग सबसे पहले किस राज्य में हुआ था? इसका जो प्रयोग हुआ था वो केरल के अंदर हुआ था, 1982 के अंदर, उन्नीस सौ बयासी के अंदर किया गया था। बात करेंगे केरल के बारे में, केरल की जो कैपिटल है वो है तिरुवनंतपुरम। पिनाराई विजयन यहाँ के मुख्यमंत्री है और आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर है। अगला क्वेश्चन देखिए कि संयुक्त राष्ट्र संघ को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? इसको मिला था 2001 के अंदर। बात करेंगे गाइस संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में। संयुक्त राष्ट्र संघ के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो बात करेंगे इसके हेडक्वार्टर के बारे में। न्यूयॉर्क यूएसए के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। 193 मेंबर इसके कंट्री है, 193 मेंबर कंट्री देश सदस्य हैं। 24 अक्टूबर 1945 का इसका गठन हुआ था और एंटोनियो गुटेरेस इसके अध्यक्ष अभी वर्तमान में। अगला क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था कि मॉब लिंचिंग में पहला कानून किस राज्य ने बनाया? यह बनाया था राजस्थान के द्वारा। राजस्थान के बारे में बात कर लेते हैं। कैपिटल इसकी जयपुर है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत है, राज्यपाल कालराज मिश्र है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन देखिए कि अनुच्छेद आर्टिकल 35 ए कब लागू हुआ था? आर्टिकल 35 ए की बात की गई है, 35 ए की बात की गई है, तो 1954 के अंदर इसको लागू किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? गोदावरी नदी का जो स्थान है वो निकलती है महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र के बारे में बात करते हैं, कैपिटल इसकी मुंबई है। उद्धव ठाकरे यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के राज्यपाल हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, रायतू भरोसा एप्लीकेशन किस राज्य ने लॉन्च किया गया? गाइस जो रायतू एप्लीकेशन, रायतू भरोसा एप्लीकेशन है वो किया गया आंध्र प्रदेश राज्य के द्वारा। ये तो हो गया अपना आंसर। बात करेंगे आंध्र प्रदेश के बारे में, जगनमोहन जगनमोहन रेड्डी जी यहाँ के मुख्यमंत्री है और विश्व भूषण हरिचंद यहाँ के राज्यपाल है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला। और गाइज अगर आप हमारे इस चैनल पे पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो गाइज इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए और आप इस पर कमेंट भी कर सकते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, जो एग्जाम में पूछा गया था कि पूना पैक्ट समझौता किसके लिए हुआ था। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। पूना पैक्ट के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि पूना पैक्ट समझौता कब हुआ था, 1932 के अंदर हुआ था। लेकिन जो समझौता हुआ था ये किसके लिए हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा गया, तो दलित वर्ग के लिए हुआ था, डिप्रेस्ड क्लास के लिए हुआ था। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, चंद्रयान फर्स्ट, चंद्रयान प्रथम लॉन्च के समय इसरो के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? उस समय जो अध्यक्ष थे, इसरो के जो अध्यक्ष थे उस समय चंद्रयान जब वन लॉन्च किया गया था उस समय अध्यक्ष कौन थे इसरो के? माधवन नायर थे, अध्यक्ष थे। कब लॉन्च किया गया था? 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था। कहां से? श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश से। ठीक है, और किससे? P S L V XL C double one, C double one से लॉन्च किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए कि राबिया उद दौरानी बेगम किसका नाम था? ये था दिलरस बानो बेगम का, जो औरंगजेब की वाइफ थी, उनका नाम था। अगला क्वेश्चन देखिए, जो एग्जाम में पूछा गया था कि ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता को पुरस्कार राशि के साथ किसकी प्रतिमा दी जाती है? ये दी जाती है वाग्देवी काश्यप प्रतिमा। वाग्देवी काश्यप प्रतिमा दी जाती है ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता को। और गाइस सबसे पहले जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो 1965 के अंदर दिया गया था, किसको? मलयालम के लिए जी शंकरा कुरुप को। और जो पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो 29 नवंबर 2019 को मलयालम कवि अकीतम अच्युतन को दिया गया। यह भी आप ध्यान में रखिएगा, पूछा जा चुका है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, आरबीआई के नए कार्यकारी निदेशक कौन है? आरबीआई के नए कार्यकारी निदेशक की बात की गई है श्री राधा श्याम राठौर कार्यकारी निदेशक हैं। बात करेंगे गवर्नर के बारे में, शक्तिकांत दास जो 25वें गवर्नर हैं। 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई का गठन हुआ था कोलकाता के अंदर और अभी वर्तमान में मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन देखिए, बारे दोआब, बारे दोआब किन दो नदियों के बीच है? उन दो नदियों का नाम है रावी और ब्यास। रावी और ब्यास इन दोनों नदियों के बीच क्या है? बारे दोआब। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है आवर्त सारणी में ऊपर से नीचे जाने पर क्या समान रहता है? यह रहता है वैलेंसी संयोजकता। अगर आवर्त सारणी के अंदर पीरियोडिक टेबल के अंदर हम ऊपर से नीचे आए तो जो समान रहता है वो है वैलेंसी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी गैस अम्ल वर्षा में नहीं पाई जाती? चार ऑप्शन दे रखे थे, उसमें से जो अपना राइट आंसर होगा गाइस वो होगा कार्बन मोनोऑक्साइड, जिसको लिखते हैं सीओ से। ओके, कार्बन मोनोऑक्साइड क्या होती है? एसिड रेन, मतलब कि अम्ल वर्षा में नहीं पाई जाती। नेक्स्ट है कि दाद, रिंगवॉर्म बीमारी किसके कारण होती है? तो दाद की जो बीमारी होती है ये होती है फंगस के कारण, कवक के कारण। अगला क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था कि मेची नदी किसकी सहायक नदी है? यह है महानदी की। महानदी की सहायक नदी है मेची नदी। अगला क्वेश्चन देखिए, 1946 में प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस डायरेक्ट एक्शन डे की घोषणा किस पार्टी द्वारा की गई थी? उस पार्टी का नाम था मुस्लिम लीग। मुस्लिम लीग के द्वारा ही डायरेक्ट एक्शन डे की घोषणा पार्ट, इस पार्टी के द्वारा की गई थी 1946 के अंदर। अगला क्वेश्चन है, यूएस ने किस देश को दिसंबर 2020 में करेंसी मैनिपुलेटर्स की श्रेणी में शामिल किया है? यह किया गया किसको? वियतनाम को और स्विट्जरलैंड को किया गया है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए गाइस, भारत के पूर्वी तट में कौन सी मृदा पाई जाती है? भारत के पूर्वी तट के अंदर पाई जाती है जलोढ़ मिट्टी, एलुवियल सॉइल जिसको बोलते हैं, ये पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है कि आईआईटी गांधीनगर टीम द्वारा किसकी मदद से दुनिया का सबसे पतला सीट बनाया गया था? यह बनाया गया था मैग्नीशियम डाइब्राइड का। किसके द्वारा? आईआईटी गांधीनगर की टीम के द्वारा। दुनिया का सबसे पतला सीट था ये, जो मैग्नीशियम डाइब्राइड के द्वारा बनाया गया। अगला क्वेश्चन है, 1861 में भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना किसने की थी? 1861 के अंदर भारतीय पुरातत्व की विभाग की जो स्थापना की गई थी वो की गई थी अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा 1861 के अंदर।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम के अंदर कि हाथियों के लिए भारत का पहला जल क्लिनिक किस शहर में खोला गया? उस शहर का नाम है मथुरा, जहाँ पे जल क्लिनिक खोला गया था। अगला क्वेश्चन है, give me a palace, give me a place to stand and live, live long enough and I will move the world. यह कथन किसने कहा था? इस कथन को आर्किमिडीज के द्वारा कहा गया था गाइस। अगला क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था, कॉफी का उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? सबसे ज्यादा कॉफी है उसका उत्पादन कौन सा देश करता है? वो करता है ब्राजील, ब्राजील के द्वारा किया जाता है। अगर सेकंड की बात करेंगे, सेकंड स्थान पे कौन है? वो तो है वियतनाम। अगर भारत में बात करेंगे कि कौन सा राज्य कॉफी का उत्पादन सबसे ज़्यादा करता है, वो करता है कर्नाटक। ये एग्जाम में क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है। और सेकंड पे स्थान पे कौन है? केरल। बात करेंगे चाय के बारे में, चाय का उत्पादन अग्रणी देश कौन सा है? चीन है। उसके बाद भारत आता है सेकंड पे। अगला क्वेश्चन देखिए कि शादी के समय दुल्हन पटलाई वस्त्र पहनती है, यह किस राज्य की परंपरा है? उस राज्य का नाम है मणिपुर। मणिपुर राज्य की परंपरा है। मणिपुर के बारे में बात करेंगे, इम्फाल इसकी कैपिटल है। एन बीरेन सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और नजमा हेपतुल्ला यहाँ की राज्यपाल है। अगला क्वेश्चन है कि लंबे समय के बाद पेपर का रंग बुरा हो जाता है, यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? इस प्रक्रिया को हम कहते हैं फॉक्सिंग। फॉक्सिंग के कारण जो पेपर का रंग है वो बुरा हो जाता है, ओके, क्योंकि पेपर के अंदर लिग्निन पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि सीमा सड़क संगठन किसके अंतर्गत आता है? सीमा सड़क संगठन है गाइस, ये रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है और इसका जो गठन हुआ था वो 7 मई 1960 को किया गया था। 7 मई 1960 को इसका गठन किया गया था सीमा सड़क संगठन का। अगला क्वेश्चन देखिए, किसका मूल नाम गदाधर चट्टोपाध्याय है? गदाधर चट्टोपाध्याय किसका मूल नाम है? रामकृष्ण परमहंस का मूल नाम है। अगला क्वेश्चन है, ये गाइस आर नहीं होगा, ये ई होगा। फीवर स्टार स्कीम किसके द्वारा लॉन्च की गई है? यह भारतीय डाक विभाग के द्वारा की गई है। गाइस सही है। फीवर स्टार विलेज स्कीम किसके द्वारा? भारतीय डाक विभाग के द्वारा लॉन्च की गई है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो एग्जाम में पूछा गया था समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? वो है अनुच्छेद 14 से 18। 14 से 18 क्या है? समानता का अधिकार है। किसके अंदर पाया जाता है? फंडामेंटल राइट्स के अंदर पाया जाता है, पार्ट थर्ड के अंदर पाया जाता है, जो यूएसए के संविधान से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, बीएचयू की स्थापना कब हुई थी? बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थी 1916 में। किसके द्वारा की गई थी? मदन मोहन मालवीय के द्वारा की गई थी और इन्होंने महात्मा गांधी जी को बुलाया था भाषण देने के लिए। तो महात्मा गांधी जी ने भारत के अंदर जो सबसे पहली बार भाषण दिया था वो दिया था बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो वाराणसी के अंदर है उसके अंदर। कब? 1916 के अंदर। अच्छा क्वेश्चन है, मनी बिल किस अनुच्छेद से संबंधित है? मनी बिल, मनी बिल की बात की गई है तो वो आर्टिकल 110 से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था कि भीकाजी कामा ने 1907 में झंडा कहाँ फहराया था? उन्होंने जर्मनी के अंदर झंडा फहराया, फहराया था 1907 के अंदर। नेक्स्ट है कि योजना आयोग कब बना था? योजना आयोग की बात की गई है तो 1950 मतलब 1950 के अंदर योजना आयोग का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए कि सत्य सत्यजीत राय की फिल्म इनमें से कौन सी है? चार ऑप्शन दे रखे थे, उसमें से जो अपना राइट आंसर होगा वो होगा कोरा कागज। कोरा कागज क्या है? सत्यजीत राय की फिल्म है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कि पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था? यह दिया गया था मलयालम लेखक जी शंकर कुरूप को 1965 में। ठीक है, जब क्वेश्चन पूछा गया था ज्ञानपीठ पुरस्कार के ऊपर कि उसके अंदर किसकी प्रतिमा, किसकी प्रतिमा दी जाती है, तो वाग्देवी की। यह भी आप ध्यान में रखिएगा कि जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है उसके अंदर वाग्देवी काश्यप प्रतिमा दी जाती है। सबसे पहले 1965 के अंदर किसको? मलयालम लेखक जी शंकर कुरूप को 1965 में दिया गया था, ये भी हमने बात की थी। और पचपनवां जो ज्ञानपीठ वो पुरस्कार है वो 29 नवंबर 2019 को मलयालम कवि अकितम अच्युतन को दिया गया था, ये भी आप ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? पहली महिला न्यायाधीश की बात की गई है, ये क्वेश्चन पहले भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, रिपीटेड क्वेश्चन है। जस्टिस एम फातिमा बीवी जो पहली महिला न्यायाधीश थी सुप्रीम कोर्ट की। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है तिब्बत का फटार किस प्रकार का फटार है? जो तिब्बत का फटार है यह है अंतःपर्वतीय फटार। अगला क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था कि रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? रंगास्वामी कप खेल का जो संबंध है गाइस वो है हॉकी से। और जो रंगास्वामी कप है कब स्टार्ट हुआ किया गया था? 1928 के अंदर इसको स्टार्ट किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्रह्मोस प्रक्षेपास्त्र भारत और किस देश से, किस देश ने मिलकर बनाया? इसको बनाया है रूस के द्वारा।
अगला क्वेश्चन देखिए, रथ मंदिर किसने बनवाया था? रथ मंदिर की बात की गई है तो ये नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा बनाया गया था रथ मंदिर। अगला क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था, मलेशिया की मुद्रा क्या है? गाइस मलेशिया की मुद्रा की बात की गई है तो रिंगित इसकी मुद्रा है मलेशिया की। नेक्स्ट है, बहमनी राज्य की स्थापना कब हुई थी? बहमनी राज्य की स्थापना तेरह सौ सैंतालीस के अंदर की गई थी बहमनी राज्य की स्थापना। नेक्स्ट बात करेंगे यूएनओ की स्थापना कब हुई थी। क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है गाइस, अभी पूछा गया है और आने वाली जो एग्जाम होगी थर्ड फेज के अंदर उसके अंदर भी पूछा ही जाएगा डेफिनेटली। अच्छा क्वेश्चन है कि यूएनओ की स्थापना कब हुई थी? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की 24 अक्टूबर 1945 को, 193 कंट्री मेंबर है इसके, ठीक है। न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। बात करेंगे अध्यक्ष के बारे में, एंटोनियो गुटेरेस इसके अध्यक्ष हैं। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, ईपी रोम का पूर्ण रूप क्या है? इसकी जो फुल फॉर्म है वो क्या है? पहले भी पूछा जा चुका है ये question guys. Erasable program programmable read only memory, ये इसकी फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है कि कांग्रेस की स्थापना के समय गवर्नर जनरल कौन था? यह था लॉर्ड डफरिन। जब कांग्रेस की स्थापना हुई थी, कब हुई थी? अठारह सौ पिचासी के अंदर। पहले अध्यक्ष कौन थे? योमेश चंद्र बनर्जी। किसके द्वारा इसकी स्थापना की गई? ये की गई थी एओ ह्यूम के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था, दीनदयाल उपाध्याय कौशल योजना कब लॉन्च की गई थी? ये लॉन्च, ये जो योजना है ये की गई थी 2014 के अंदर लॉन्च की गई थी दीनदयाल उपाध्याय कौशल योजना। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए गाइस, क्योटो प्रोटोकॉल किस लिए बनाया गया? यह बनाया गया था ग्लोबल वार्मिंग द्वारा जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए, तब बनाया गया था क्योटो प्रोटोकॉल। अगला क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया था, राजा राज चोल द्वारा कौन सा मंदिर बनवाया गया था? चार ऑप्शन दे रखे थे, उसके अंदर जो राइट आंसर होगा वो होगा बृहदेश्वर मंदिर, जो किसके द्वारा बनाया गया था? राजा राज चोल के द्वारा बनाया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए जो साइंस से पूछा गया था, रेडियोधर्मिता की एसआई यूनिट क्या है? रेडियोधर्मिता की जो एसआई मात्रक है रेडियोधर्मिता का वो है बेकरेल। बेकेरल बेकेरल क्या है? रेडियोधर्मिता की एसआई यूनिट है। ये क्वेश्चन पूछा गया था।
ओके, तो गाइज ये थे आज जो फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में जो एग्जाम हुई थी railway NTPC की, उस एग्जाम के अंदर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए थे उनके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया है। आई होप कि आपको ये सेशन भी अच्छा लगा होगा। अगर गाइज आपको ये सेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए और आप इस पर कमेंट भी कर सकते हैं। अगर गाइज आप हमारे इस चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। ओके, और गाइज आप टेलीग्राम चैनल पे ही जुड़ सकते हैं, जो डिस्क्रिप्शन है उसके अंदर लिंक दे रखा है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, नेक्स्ट एनालिसिस, एनालिसिस को लेके। तब तक के लिए thank you, good bye and take.